सभी दर्शकों को बाबा बड़गड़ नाथ की राम राम। दबा भक्ति भविष्यवाणी के इस चैनल बाबा बड़गड़ नाथ में आप सभी का स्वागत है। दर्शकों, घर पर कौवे का आना अच्छा या बुरा संकेत होता है। कौवे का कौन सा व्यवहार अच्छा या बुरा संकेत देता है, आज हम इस वीडियो में यह जानेंगे और साथ ही यह भी जानेंगे कि आपके घर पे कौवे का आना आपके लिए शुभ या अशुभ क्या हो सकता है। तो वीडियो में बने रहें शुरू से अंत तक और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दर्शकों, आज हम आपको बताएंगे कि आपके घर में कौवे का आना आपके जीवन में शुभ होता है या अशुभ, दोनों तरह के बदलाव में से कौन सा बदलाव किस संकेत से मिलता है। तो आइए जानते हैं शकुन शास्त्र के अनुसार कौवे का किस तरह का व्यवहार अच्छे और बुरे संकेत देता है। चिड़िया कबूतर के साथ कौवे भी हमारे घर के ऊपर या बालकनी में अक्सर बैठे रहते हैं, आपने जरूर देखा होगा। कौवा एक ऐसा पक्षी है जिसे संसार में होने वाली अच्छी या बुरी घटनाओं के बारे में जानकारी बहुत पहले ही हो जाती है। हिंदू धर्म में इसे यम का दूत माना जाता है। घर में कौवे का आना आपके जीवन में किस शुभ अशुभ संकेत होता है, किस तरह का संकेत होता है या किस तरह के तरीके से बदलाव ला सकता है, इन्हीं बातों को आज हम शकुन शास्त्र के अनुसार कौवे का किस तरह का व्यवहार अच्छा या बुरा संकेत देता है इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। तो सबसे पहला जो लक्षण है, सबसे पहला व्यवहार है जो कौवे का, वह है पानी पीता हुआ। तो शकुन शास्त्र के अनुसार अगर आपको कौवा किसी बर्तन में पानी पीते हुए दिख जाए तो उसे बहुत शुभ माना जाता है। इसका मतलब होता है कि आपको निकट भविष्य में धन लाभ होने वाला है या फिर किसी कार्य में, किसी बड़े कार्य में बड़ी सफलता मिलने जा रही है। वहीं जो दूसरा संकेत है, व्यवहार है कौवे का झुंड यानी कौवे का समूह। कौवे का झुंड दिखना जल्दी ही आने वाली किसी संकट की तरफ इशारा करता है, अर्थात आपके जीवन में या देखने वाले के जीवन में कोई बड़ा संकट आने वाला है। अगर कौवे का झुंड किसी के घर की छत पर आकर शोर मचाए तो ये किसी अनहोनी होने का संकेत होता है। खास तौर पर इस तरह के संकेत घर के मुखिया के लिए अच्छे नहीं माने जाते। वहीं जो तीसरा संकेत है, जो तीसरा व्यवहार है कौवे का, वह है रोटी खाता हुआ। रोटी या मांस का टुकड़ा खाते हुए कौवा दिखना बेहद ही शुभ माना गया है। इसका मतलब होता है कि जल्द ही आपकी कोई बड़ी इच्छा पूरी होने वाली है, आपको धन लाभ भी हो सकता है और किसी बड़े काम में सफलता मिलने के योग बन जाते हैं। वहीं जो अगला लक्षण है, अगला व्यवहार है कौवे का, वह है बीट करना। कौवा किसी व्यक्ति के ऊपर बीट कर दे तो यह शुभ नहीं माना जाता, कतई शुभ नहीं माना जाता। ऐसा होने पर व्यक्ति को रोगों का सामना करना पड़ता है और आर्थिक संकट भी उसकी मंद हो जाती है, धीमी पड़ जाती है। वहीं जो अगला व्यवहार है उत्तर दक्षिण दिशा। यदि आपके घर में कौवा दक्षिण दिशा की ओर बैठकर बोलता है तो ये इस बात का संकेत है कि घर में पितृदोष है। ऐसा कोई भी संकेत मिलने पर पितृदोष दूर करने का उपाय आपको कर लेना चाहिए। वहीं शकुन शास्त्र के अनुसार अगर दोपहर के समय कौवे की आवाज़ उत्तर दिशा या पूर्व दिशा की तरफ से सुनाई दे तो इसे स्त्री सुख का संकेत माना जाता है। इसका संकेत साफ है कि आपको स्त्री सुख जरूर मिलेगा। वहीं जो अगला संकेत है कौवे का अंडा। अगर आप संतान प्राप्ति की इच्छा रखते हैं और अगर कहीं कौवे के अंडे दिख जाएं तो ये बेहद शुभ माना जाता है। जल्द ही आपके घर खुशखबरी आने वाली है, यह ऐसा संकेत देता है। तो दर्शकों, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। मिलते हैं इसी तरह का वीडियो लेकर अगले दिनांक पर। तब तक के लिए एक बार पुनः सभी दर्शकों को बाबा बड़गड़ नाथ की राम राम।